कुरिंथियों के नाम पॉलुस प्रेरित की पहली पत्री अध्याए एक पॉलुस की ओर से जो परमेश्वर की इच्छा से ईशु मसीह का प्रेरित होने के लिए बुलाया गया और भाई सुस्तिनिस की ओर से परमेश्वर की उस कलीसिया के नाम जो कुरिंथुस में है अर्था उनके नाम जो मसीह यिशु में पवित्र किये गए और पवित्र होने के लिए बुलाया गए हैं और उन सब के नाम भी जो हर जगा हमारे और अपने प्रभु यिशु मसी के नाम की दुहाई देते हैं हमारे पिता परमेश्वर और प्रभू यिश्व मसी की ओर से तुम्हे अनुग्रहे और शान्ती मिलती रहे। मैं तुम्हारे विशे में अपने परमेश्वर का धन्यवाद सदा करता हूँ। इसलिए कि परमेश्वर का ये अनुग्रहे तुम पर मसीही यिश्व में हुआ। उसमें होकर तुम हर बात में अर्थात सारे वचन और सारे ग्यान में धनी किये गए कि मसीह की गवाही तुम में पक्की निकली, यहां तक कि किसी वरदान में तुम्हें घटी नहीं, और तुम हमारे प्रभू ईशु मसीह के प्रकट होने की पाट जोते रहते हो। वो तुम्हें आंत तक द्रिड़ भी करेगा, कि तुम हमारे प्रभू येशु मसी के दिन में निर्दोष्ट है, परमेश्वर सच्चा है, जिसने तुमको अपने पुत्र, हमारे प्रभू येशु मसी की संगती में बुलाया है। हे भाईयों, मैं तुम से येशु मसी, जो हमारा प्रभू है, उसके नाम के द्वारा विनिती करता हूँ, कि तुम सब एक ही बात कहो, तुम में फूटना हो, परन्तु एक ही मन और एक ही मत होकर मिले रहो, क्योंकि हे मेरे भाईयों, खलोए के घराने के लोगों ने मुझे त ठगड़े हो रहे, मेरा कहना ये है, कि तुम में से कोई तो अपने आँको पॉलोस का, कोई अपुलोस का, कोई कैफा का, कोई मसीह का कहता है, क्या मसीही बट गया, क्या पॉलोस तुम्हारे लिए क्रूस पर चड़ाया गया, क्या तुम्हें पॉलोस के नाम पर बप्तिस् बब्तिस्मा नहीं दिया कहीं ऐसा ना हो कि कोई कहे कि तुम्हें मेरे नाम पर बब्तिस्मा मिला मैंने स्थिपनास के खराने को भी बब्तिस्मा दिया इनको छोड़ मैं नहीं जानता कि मैंने और किसी को बब्तिस्मा दिया क्योंकि मसीही ने मुझे बब्तिस्मा देने को न क्योंकि क्रूस की कथा नाश होने वालों के निकट मूर्टता है, परंतु हम उधार पाने वालों के निकट परमेश्वर की सामर्थ है, क्योंकि लिखा है कि मैं ज्यान वालों के ज्यान को नाश करूगा, और समझतारों की समझ को तुच्छ करतूगा, कहां रहा ग्यानवार, कहां रहा शास्त्री, कहां इस संसार का विवादी, क्या परमेश्वर ने संसार के ग्यान को मुर्खता नहीं ठहराया, क्योंकि जब परमेश्वर के ग्यान के अनुसार, संसार ने ग्यान से परमेश्वर को ना जाना, तो परमेश्वर को ये अच्छा लगा किस प्रचार की मुर्खता के द्वारा विश्वास करने वालों को उद्धार दें। वसी ही परमेश्वर की सामर्थ और परमेश्वर का ग्यान है क्योंकि परमेश्वर की मुर्खता मनुश्यों के ग्यान से ग्यानवान है और परमेश्वर की निर्बलता मनुश्यों के पल से बहुत पलवान है। हे भाईयों, अपने बुलाए जाने को तो सोचो, कि ना शरीर के अनुसार बहुत ग्यानवान और ना बहुत सामर्थी और ना बहुत कुली बुलाए गाये। परन्तु परमेश्वर ने जगत के मूर्खों को चुन लिया है कि ग्यानवानों को लच्जित करे। और परमेश्वर ने जगत के निर्बलों को चुन लिया है कि बलवानों को लच्जित करे। और परमेश्वर ने जगत के नीचों और तुछों को वरण जो हैं भी नहीं उनको भी चुन लिया कि उन्हें जो है व्यर्थ ठहरा है। ताकि कोई प्राणी परमेश्वर के सामने खमंड ना करने पाए। परंत उसी की ओर से तुम मसीही इशु में हूँ, जो परमेश्वर की ओर से हमारे लिए ज्ञान ठहरा, अर्थाद, धर्म और पवित्रता और छुटकारा, ताकि जैसा लिखा है, वैसा ही हूँ, कि जो खमंड करे, वो प्रभु में खमंड करे। अध्याय तो हे भाईयों, जब मैं परमेश्वर का भेच सुनाता हुआ, तुम्हारे पास आया, तो वचन या ख्यान की उत्तमता के साथ नहीं आया, मैंने ये ठान लिया था, कि तुम्हारे बीच, ये शु मसीही, वरन कुरूस पर चढ़ाए हुए मसीही को छोब, और किसी बात को ना मैं निर्बलता और भाय के साथ, और बहुत धर धराता हुआ तुम्हारे साथ रह, मेरे वचन और मेरे प्रचार में ग्यान की लुभाने वाली बाते नहीं, परन्तु आत्मा और सामर्थ का प्रमान था, इसलिए कि तुम्हारा विश्वास मनुष्यों के ग्यान पर नहीं, परन्तु परमेश्वर की सामर्थ पर निर्भर हो। तो तेजों मैं प्रभु को क्रूस परना चढ़ाते। परंतु जैसा लिखा है कि जो आंख ने नहीं देखा और कान ने नहीं सुना और जो बातें मनुष्य के चित में नहीं चड़ी। वे ही हैं जो परमेश्वर ने अपने प्रेम रखने वालों के लिए तैयार की हैं। परंतु परमेश्वर ने उनको अपने आत्मा के द्वारा हम पर प्रकट किया। क्योंकि आत्मा सब बातें वरन परमेश्वर की गूडु बातें भी जाचता है। मनुष्यों में से कौन किसी मनुष्य की बाते जानता है। केवल मनुष्य की आत्मा जो उसमें है वैसी ही परमेश्वर की बातें भी कोई नहीं जानता। केवल परमेश्वर का आत्मा परंतु हमारे संसार की आत्मा नहीं। परंतु वो आत्मा पाया है जो परमेश्वर की ओर से है, कि हम उन बातों को जाने जो परमेश्वर ने हमें दी है, जिनको हम मनुष्यों के ज्ञान की सिखाई हुई बातों में नहीं, परंतु आत्मा के सिखाई हुई बातों में आत्मिक बातें आत्मिक बातों से मिला मिला क परन्तु शारीरिक मनुष्य परमेश्वर के आत्मा की बातें ग्रहन नहीं करता क्योंकि वे उसकी द्रिष्टी में मुर्खता की बातें हैं और ना वो उन्हें जान सकता है क्योंकि उनकी जाँच आत्मिक रीती से होती है आत्मिक जन सब कुछ जाँचता है परन्तु वो आप किसी से जाँचा नहीं जाता क्योंकि प्रभु का मन किसने जाना है कि उसे सिखलाए परन्तु हम में मसीह का मन है अध्यायती हे भाईयों, मैं तुम से इस रीती से बाते ना कर सका चैसे हात्मिक लोगों से, परंतु जैसे शारिरिक लोगों से और उन से जो मसीही में बालक है मैंने तुम्हें दूद पिलाया, अन ना खिलाया क्योंकि तुम उसको ना खा सकते थे, वरन अब तक भी नहीं खा सकते हो क्योंकि अब तक शारिरिक हो, इसलिए कि जब तुम में डहा और छगड़ा है तो क्या तुम शारिरिक नहीं, और मनुष्य की रीती पर नहीं चलते इसलिए कि जब एक कहता है मैं पॉलूस का हूँ और दूसरा कि मैं अपॉलूस का हूँ तो क्या तुम मनुश्य नहीं अपॉलूस क्या है पॉलूस क्या है केवल सेवक जिनके दुआरा तुमने विश्वास किया जैसा हर एक को प्रपु ने दिया मैंने लगाया, अप पुलोस ने सीचा, परंतु परमेश्वर ने बढ़ाया, इसलिए ना तो लगाने वाला कुछ है और ना सीचने वाला, परंतु परमेश्वर जो बढ़ाने वाला है. लगाने वाला और सीचने वाला दोनो एक है, परंतु हर एक व्यक्ति, अपने ही परिश्वर के अनुसार अपनी ही मज़दूरी पाएगा, क्योंकि हम परमेश्वर के सहकर्मी हैं, तुम परमेश्वर की खेती और परमेश्वर की रचना हो. परमेश्वर के उस अनुग्रह की अनुसार, जो मुझे दिया गया, मैंने बुद्धिमान राज मिस्त्री की नाई नेव डाली, और दूसरा उस पर रद्दा रखता है, परंतु हर एक मनुष्य चौकस रहे, कि वो उस पर कैसा रद्दा रखता है, क्योंकि उस नेव को छो सोना या चांदी, या वहुमोल पत्थर, या काठ या घास या फूस का रद्दा रखे, तो हर एक का काम प्रगठ हो जाएगा, क्योंकि वो दिन उसे बताएगा, इसलिए कि आख के साथ प्रगठ होगा, और वो आख, हर एक का काम परखेगी कि कैसा है, जिसका काम उस पर ब तो वो हानी उठाएगा, पर वो आप बच्चाएगा, परंतु चलते चलते, क्या तुम नहीं जानते कि तुम परमेश्वर का मंदिर हो, और परमेश्वर का आत्मा तुम में वास करता है, यदि कोई परमेश्वर के मंदिर को नाश करेगा, परमेश्वर उसे नाश करेगा क्योंकि परमेश्वर का मंदिर पवित्र है और वो तुम हो कोई अपने आपको धोखा ना दे यदि तुम में से कोई इस संसार में अपने आपको ज्ञानी समझे तो मूर्ख बने कि ज्ञानी हो जाए क्योंकि इस संसार का ग्यान परमेश्वर के निकट पूर्खता है जैसा लिखा है कि वो ग्यानियों को उनकी चतुराई में फसा देता है फिर प्रभू ग्यानियों की चिंताओं को चानता है कि व्यर्थ है इसलिए मनुश्यों पर कोई खमंड ना करे क्या बॉलोस, क्या पुलोस, क्या कैफा, क्या जगत, क्या जीवन, क्या मरण, क्या वर्तमान, क्या भविश्य, सब कुछ तुम्हारा है और तुम मसीही के हो और मसीही परमेश्वर का अध्याय चार मनुष्य हमें मसीह के सेवक और परमेश्वर के भेदों के भंडारी समझे फिर यहां भंडारी में ये बात देखी जाती है कि विश्वास योग्य निकले परन्तु, मेरी द्रिष्टी में ये बहुत छोटी बात है कि तुम या मनुष्यों का कोई नियाई मुझे परिखे वरन मैं आप ही अपने आप को नहीं परखता क्योंकि मेरा मन मुझे किसी पात में दोशी नहीं ठहराता फरन्तु, इस से मैं अंदिरदोश नहीं ठहरता क्योंकि मेरा परखने वाला प्रभू है सो जब तक प्रभू ना आए समय से पहले किसी बात का न्याय ना करो वही तो अंधकार की छिपी बातें जियोती में दिखाएगा और मनों की मत्यों को प्रगच करेगा तब परमेश्वर की ओर से हर एक की प्रशंसा होगी हे भाईयों मैंने इन बातों में तुम्हारे लिए अपनी और अप पुलोस की चर्चा द्रिश्टांत की रीती पर की है इसलिए कि तुम हमारे द्वारा ये सीखो कि लिखे हुए से आगे ना बढ़ना और एक के पक्ष में और दूसरे के विरोध में गर्व ना करना क्योंकि तुझ में और दूसरे में कौन भेद करता है और तेरे पास क्या है जो तुने दूसरे से नहीं पाया जबकि तुने दूसरे से पाया है तो ऐसा घमंड क्यों करता है कि मानू नहीं पाया तुम तो त्रिप्थ हो चुके, तुम धनी हो चुके, तुमने हमारे बिना राज्य किया। भला होता कि तुम राज्य करते कि हम भी तुम्हारे साथ राज्य करते। मेरी समझ में परमेश्वर में हम प्रेरितों को सब के बाद उन लोगों की नाई ठहराया है, जिनकी मृत्यों की आग्या हो चुकी हो। क्योंकि हम जगत और स्वर्ग दूतों और मनुश्यों के लिए एक तमाशा ठहरे हैं। हम मसीह के लिए मूर्ख हैं परंतु तुम मसीह में ऑद्धिमान हो। हम निर्बल हैं परंतु तुम बलवान हो। तुम आधर पाते हो परंतु हम निराधर होते हैं। हम इस खड़ी तक भूखे प्यासे और नंगे हैं। और घूसे खाते हैं, और मारे मारे फिरते हैं, और अपने ही हाथों से काम करके परीश्रम करते हैं, लोग बुरा कहते हैं, हम आशीश देते हैं, वे सताते हैं, हम सहते हैं, वे बदनाम करते हैं, हम विनिती करते हैं, हम आज तक जगत के कूड़े और सब वस्तूओं की खुर्चन की नाई ठहरे हैं मैं तुम्हें लज्जित करने के लिए ये बातें नहीं लिखता हूँ परन्तु अपने प्रिये बालक जान कर तुम्हें चिताता हूँ क्योंकि यदि मसीह में तुम्हारे सिखाने वाले दस हजार भी होते तो भी तुम्हारे पिता बहुत से नहीं इसलिए कि मसीही इशू में सुसमाचार के त्वारा मैं तुम्हारा पिता हुआ सो मैं तुमसे विनिती करता हूँ कि मेरी सी चाल चलो इसलिए मैंने तिमूत ही उसको जो प्रभु में मेरा प्रिये और विश्वास योग के पुत्र है तुम्हारे पास भेजाएं और वो तुम्हें मसीही में मेरा चरित्र स्मरन कराएगा जैसे कि मैं हर जगा हर एक कलीसिया में उप्देश करता हूँ कितने तो ऐसे फूल गए हैं मानो मैं तुम्हारे पास आने का ही नहीं परन्तु प्रभु चाहे तो मैं तुम्हारे पास शीग्र ही आऊंगा और उन फूले हुऊं की बातों को नहीं परंतु उनकी सामर्थ को जान लूँगा क्योंकि परमेश्वर का राज्य बातों में नहीं परंतु सामर्थ में है तुम क्या चाहते हो क्या मैं छड़ी लेकर तुम्हारे पास आँ या प्रेम और नम्रता की आत्मा के साथ अध्याए पांच यहां तक सुनने में आता है कि तुम में व्यभीचार होता है वरन ऐसा व्यभीचार जो अन्य जातियों में भी नहीं होता कि एक मनुष्य अपने पिता की पत्नी को रता है और तुम शोक तो नहीं करते हैं जिससे ऐसा काम करने वाला तुम्हारे बीच में से निकाला जाता। और मेरी आत्मा हमारे प्रभु येशु की सामर्थ के साथ इकठे हो, तो ऐसा मनुष्य हमारे प्रभु येशु के नाम से शरीर के विनाश के लिए शैतान को सौपा चाए, ताकि उसकी आत्मा प्रभु येशु के दिन में उत्थार पाए। तुम्हारा घमंड करना अच्छा नहीं है, क्या तुम नहीं जानते कि थोड़ा सा खमीर पूरे गूंधे हुए आटे को खमीर कर देता है, पुराना खमीर निकाल कर अपने आपको शुध करो, कि नया गूंधा हुआ आटा बन जाओ, ताकि तुम अखमीरी हो, क्योंकि हमारा भी फसाह, जो मसीह है, बलिदान हुआ है, सो आओ, हम उत्सव में आनंद मनावें, ना तो पुराने खमीर से, और ना बुराई और दुष्टता के खमीर से, परंतु सीधाई और सच्चाई की अखमीरी रोटी से, मैंने अपनी पत्री में तुम्हें लिखा है, कि व्यभी चारियों की संगती ना करना, ये नहीं, कि तुम बिलकुल इस जगत के व्यभी चारियों, या लोभियों, या अंधेर करने वालों, या मूर्ती पूजगों की संगती ना करो, क्योंकि इस दशा में तो तुम्हें जगत में से निकल जाना ही पड़ता। मेरा कहना ये है कि यदि कोई भाई कहला कर वे अभी जारी या लोभी या मूरती पूज़र या काली देने वाला या पियक कर या अंधेर करने वाला हो तो उसकी संगती मत करना। वरन ऐसे मनुष्य के साथ खाना भी ना खाना क्योंकि मुझे बाहर वालों का न्याई करने से क्या खान। क्या तुम भीतर वालों का न्याई नहीं करते परन तुम बाहर वालों का न्याई परमेश्वर करता है। इसलिए उसको कर्मी को अपने बीच में से निकाल दो। अध्याई छे क्या तुम में से किसी को ये हियाब है कि जब दूसरे के साथ जगडा हो तो फैसले के लिए धर्मियों के पास जाए और पवित्र लोगों के पास ना जाए क्या तुम नहीं जानते कि पवित्र लोग जगड का नियाई करेंगे सो जब तुम्हें जगड का नियाई करना है तो क्या तुम छोटे से छोटे जगडों का भी निरनाय करने के योग नहीं क्या तुम नहीं जानते कि हम स्वर्ग दूतों का नियाई करेंगे तो क्या सांसारिक बातों का निरनाएं ना करें सो यदि तुम्हे सांसारिक बातों का निरनाएं करना हो तो क्या उन्हीं को बैठाओगे जो कली सिया में कुछ नहीं समझे जाते हैं मैं तुम्हें लज्जित करने के लिए ये कहता हूँ क्या सचमुच तुम में एक भी बुद्धिमान नहीं मिलता जो अपने भाईयों का दिर्ड़ाय कर सके वरन भाई-भाई में मुकदमा होता है और वो भी अविश्वासियों के सामने परन तु सचमुच तुम में बड़ा दोश तो ये है कि आपस में मुकदमा करते हो तुम अ प्रभू यिशु मसी के नाम से और हमारे प्रमेश्वर के आत्मा से ठोय गए और पवित्र हुए, और धर्मी ठहरे, सब वस्तुएं मेरे लिए उचित तो हैं, परन्तु सब वस्तुएं लात की नहीं, सब वस्तुएं मेरे लिए उचित हैं, परन्तु मैं किसी बात के आधिन ना हूँगा, भोजन पेट के लिए और पेट भोजन के लिए है, परन्तु प और बर्मेश्वर ने अपनी सामर्थ से प्रभु को जिलाया और हमें भी जिलाएगा क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह मसी के अंग हैं तो क्या मैं मसी के अंग लेकर उन्हें विष्या के अंग बनाऊं। कदापी नहीं क्या तुम नहीं जानते कि जो कोई वेश्या से संगती करता है वो उसके साथ एक तन हो जाता है क्योंकि वो कहता है कि वे दोनों एक तन होंगे और जो प्रभु की संगती में रहता है वो उसके साथ एक आत्मा हो जाता है व्यभिचार से बचे रहो जितने अन्य पाप मनुष्य करता है वे देह के बाहर है प्रन्तु व्यभिचार करने वाला अपनी ही देह के विरुध पाप करता है क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह पवितरात्मा का मंदिर है जो तुम में बसा हुआ है और तुम्हें परमेश्वर की ओर से मिला है तुम अपने नहीं हो क्योंकि दाम देकर मोल लिये गए हो इसलिए अपनी देह के द्वारा परमेश्वर की महिमा करो अध्याय साथ को भी अपनी देह पर अधिकार नहीं, परंतु पत्नी को, तुम्हें एक दूसरे से अलग ना रहो, परंतु केवल कुछ समय तक आपस की सम्मति से, कि प्रार्थना के लिए अवकाश मिले, और फिर एक साथ रहो, ऐसा ना हो, कि तुम्हारे असयम के कारण शैतान तुम्हें परंतु मैं जो ये कहता हूँ, कि वो अनुमती है ना की आग गया, मैं ये चाहता हूँ, कि जैसा मैं हूँ, वैसा ही सब मनुष्य हो, परंतु हर एक को परमेश्वर की ओर से, विशेश वर्दान मिले हैं, किसी को किसी प्रकार का, और किसी को किसी और प्रकार का, परन्तु मैं अभी वाहितों और विध्वाओं के विशे में कहता हूँ कि उनके लिए ऐसा ही रहना अच्छा है जैसा मैं हूँ परन्तु यदि वे सयम ना कर सकें तो विवाह करें क्योंकि विवाह करना कामातु रहने से भला है जिनका बेहा हो गया है उनको मैं नहीं परन प्रभु आ किया देता है कि पत्नी अपने पती से अलग ना हो और यदि अलग भी हो जाए तो बिन दूसरा बेहा किये रहे या अपने पती से फिर मेल कर ले और ना पती अपनी पत्नी को छोड़े दूसरों से प्रभु नहीं, परन्तु मैं ही कहता हूं। यदि किसी भाई की पत्नी विश्वास ना रखती हो और उसके साथ रहने से प्रसंद हो तो वो उसे ना छोड़े। नहीं तो तुम्हारे लड़के वाले अशुत्य होते, परन्तु अब तो पवित्र है। परन्तु जो पुरुष विश्वास नहीं रखता है। यदि वो अलग हो, तो अलग होने दो ऐसी दशा में कोई भाई या बेहन बंधन में नहीं। परन्तु परमेश्वर ने तो हमें म धार करा ले। पर जैसा प्रभू ने हर एक को बाटा है, और जैसा परमेश्वर ने हर एक को बुलाया है, वैसा ही वो चले। और मैं सब क्लीस सियाओं में ऐसा ही ठहराता हूं। जो खतना किया हुआ बुलाया गया हूँ, वो खतना रहित ना बने। जो खतना रहित बुल गया हो उसी में रहे यदि तू दास की दशा में बुलाया गया हो तो चिंता ना कर परंतु यदि तू स्वतंत्र हो सके तो ऐसा ही काम कर क्योंकि जो दास की दशा में प्रभु में बुलाया गया है वो प्रभु का स्वतंत्र किया हुआ है और वैसे ही जो स्वतंत्रता की में बुलाया गया है वो मसी का दास है तुम दान देकर मोल लिये गए हो मनुश्यों के दास ना बनो हे भाईों जो कोई जिस दशा में बुलाया गया हो वो उसी में परमेश्वर के साथ रहे कुवारियों के विशे में प्रभू की कोई आग्या मुझे नहीं मिली परंतु वि कि आजकल कलेश के कारण मनुष्य जैसा है वैसा ही रहे, यदि तेरी पत्नी है, तो उससे अलग होने का यत्म ना कर, और यदि तेरी पत्नी नहीं, तो पत्नी की खोज ना कर, परन्तु यदि तु ब्याह भी करे, तो पाप नहीं, और यदि कुवारी ब्याही जाये, तो कोई पाप नहीं परन्तु ऐसों को शारिरिक दुख होगा और मैं बचाना चाहता हूं है भाईयों मैं ये कहता हूं कि समय कम किया गया है इसलिए चाहिए कि जिनके पत्नी हो वे ऐसे हो मानों के पत्नी नहीं और रोने वाले ऐसे हो मानों रोते नहीं और आनंद करने वाले ऐसे हो मानो आनत नहीं करते और मोल लेने वाले ऐसे हों कि मानो उनके पास कुछ है नहीं और इस संसार के बरतने वाले ऐसे हों ये संसार ही के ना हो ले क्योंकि इस संसार की रीती और व्यवहाद बदलते जाते हैं सो मैं ये चाहता हूँ कि तुम्हें चिंता ना हो अविवाहित पुरुष प्रभु की बातों की चिंता में रहता है कि प्रभु को क्यों कर प्रसंद रखे, परंतु विवाहित मनुष्य संसार की बातों की चिंता में रहता है कि अपनी पत्री को किस रीती से प्रसंद रखे, विवाहिता और अविवाहिता में भी भेत है, और आत्मा दोनों में पवित्रू। परंतुए वाहिता संसार की जिंता में रहती है कि अपने पती को प्रसन रखे। ये बात तुम्हारे ही लाप के लिए कहता हूं। ना कि तुम्हें भसाने के लिए। वरन इसलिए कि जैसा सोता है वैसा ही किया जाए। कि तुम एक चित्त होकर प्रभु की सेवा में लगे रहो। और यदि कोई ये समझे कि मैं अपनी उस कुवारी का हक मार रहा हूं। जिसकी जवानी ढल चुकी है और प्रियोजन भी होए। तुछ जैसा चाहे वैसा करे। इसमें पाप नहीं। वो उसका ब्याहा होने दे। परन तुजो मन में द्रिड रहता है और उसको प्रियोजन ना हो। वरन अपनी इच्छा पूरी करने में अधिकार रखता हो। और अपने मन में ये बात ठान ली हो। कि मैं अपनी कुमारी लड़की को बिन ब्याही रखूंगा। वो अच्छा करता है। सो जो अपनी कुम पती जीवित रहता है तब तक वो उससे बंधी हुई है। परंतु जब उसका पती मर चाए तो जिससे चाहे विवहा कर सकती है। परंतु केवल प्रभू में। परंतु जैसी है यदि वैसी ही रहे तो मेरे विचार में और भी धन्य है। और मैं समझता हूँ कि अत्मा मुझ में भी है। अध्याए आठ अब मूर्तों के सामने बली की हुई वस्तूओं के विशे में। परमेश्वर पहचानता है। मूर्तों के सामने बली की हुई वस्तूओं को खाने के विशे में हम जानते हैं कि मूरत जगत में कोई वस्तू नहीं। और एक को छोड़ और कोई परमेश्वर नहीं। यद्यपी आकाश में और प्रत्वी पर बहुत से ईश्वर कहलाते जैसा कि बहुत से ईश्वर और बहुत से प्रभू हैं तो भी हमारे निकरतो एक ही परमेश्वर हैं। अर्थात पिता जिसकी ओर से सब वस्तूओं हैं। हम उसी के लिए हैं और एक ही प्रभू है। अर्थात येश्व मसीह जिसके द्वारा सब वस्तूओं हुई हैं। और हम भी उसी के द्वारा हैं। सबको ये ज्ञान नहीं है। परन्तु कितने तो अब तक मूरत को कुछ समझने के कारण मूरतों के सामने बली क्यू हुई को कुछ वस्तूओं समझ कर खाते हैं। और उनका विवेक निर्बल होकर अशुद्ध होता है। भोजन हमें परमेश्वर के निकट नहीं पहुँझाता। यदि हम ना खाएं तो हमारी कुछ हानी नहीं। और यदि खाएं तो कुछ लाव नहीं। चौकस्रप ऐसा ना हो कि तुम्हारी ये स्वतंतृता कहीं निर्बलों के लिए ठोकर का कारण हो जाए। यदि कोई तुछ ग्यानी को मूरत के मंदिर में भोजन करते देखे और वो निर्बल जन हो। तो क्या उसके विवेक में मूरत के सामने बली की हुई वस्तू के खा अब ना हो जाएगा इस रीती से तेरे ग्यान के कारण वो निर्बल भाई नाश हो जाएगा। जिसके लिए मसीह मरा भाईयों का अपराद करने से और उनके निर्बल विवेक को चोट देने से तुम मसीह का अपराद करते। इस कारण यदि भोजन मेरे भाई को ठोकर खिल तो मैं कभी किसी रीती से मांस ना खांग। ना हो कि मैं अपने भाई के ठोकर का कारण वनूँ। क्योंकि तुम प्रभु में मेरी प्रेरिताई पर छाप हो, जो मुझे जांचते हैं उनके लिए यही मेरा उत्तर है। क्या हमें खाने पीने का अधिकार नहीं? क्या हमें ये अधिकार नहीं कि किसी मसीही बहन को बिहा करके लिए फिरें? जैसा और प्रेरित और प्रभु के भाई और कैफा करते हैं? या केवल मुझे और बरनवास को अधिकार नहीं कि कमाई करना छोड़े? कौन कभी अपनी गिरह से खाकर सिपाही का काम करता है? कौन दाख की बारी लगा कर उसका फ़ल नहीं खाता है? कौन भेडों की रखवाली करके उनका दूद नहीं पीता? क्या मैं ये बाते मनुश्य ही की रीती पर बोलता हूँ? क्या विवस्था भी यहीं नहीं कहती? क्योंकि मूसा की विवस्था में लिखा है कि दाए में चलते हुए बैल का मुहना बांधना, क्या परमिश्वर बैलों ही की चिंता करता है? या विशेश करके हमारे लिए कहता है? हाँ, हमारे लिए ही लिखा गया, क्योंकि उचित है कि जोतने वाला आशा से जोते, और दा आगी होने की आशा से दाव नी करें, तो जबकि हमने तुम्हारे लिए आत्मिक वस्तों बोई, तो क्या ये कोई बड़ी बात है कि तुम्हारी शारिरी क्वस्तों की फसल काटें। और जो वेदी की सेवा करते हैं, वे वेदी के साथ भागी होते हैं। इसी रीती से प्रभु ने भी ठहराया कि जो लोग सुसमाचार सुनाते हैं, उनकी जीविका सुसमाचार से हो। परन्तु मैं इन में से कोई भी बात काम में ना लाया। और मैंने तो ये बातें इसलिए नहीं लिखी कि मेरे लिए ऐसा किया जाए। क्योंकि इससे तो मेरा मरना ही भला है कि कोई मेरा घमन वेर्थ ठहराए। और यदि मैं सू समाचार सुनाओं तो मेरा कुछ खमन नहीं क्योंकि ये तो मेरे लिए अवश्य है। और यदि मैं सू समाचार ना सुनाओं तो मुझ पर हाई। यदि अपनी इच्छा से ये करता हूं तो मजदूरी मुझे मिलती है। और यदि अपनी अच्छा से नहीं करता तो भी भंडारी पन मुझे सौपा गया है सो मेरी कौन सी मचदूरी है ये कि सूसमाचार सुनाने में मैं मसी का सूसमाचार सेंथ मेंत कर दूँ यहां तक कि सूसमाचार में जो मेरा अधिकार है उसको मैं पूरी रीती से काम मिलाँ क्योंकि सबसे स्वतंत्र होने पर भी मैंने अपने आपको सबका तास बना दिया है कि अधिक लोगों को खीच लाऊं मैं यहूदियों के लिए यहूदी बना कि यहूदियों को खीच लाऊ जो लोग व्यवस्था के आधीन है उनके लिए मैं व्यवस्था के आधीन ना होने पर भी व्यवस्था के आधीन बना प्यूने जो व्यवस्था के आधीन है खीच लाओं व्यवस्था हीनों के लिए मैं जो पर्मेश्वर की व्यवस्था से हीन नहीं परन्तु मसीही की व्यवस्था के आधीन है व्यवस्था हीन सा बना कि व्यवस्था हीनों को खीच लाऊं। व्यवस्था हीनों के लिए मैं जो परमेश्वर की व्यवस्था से हीन नहीं। परंतु मसी की व्यवस्था के आधीन हूं। व्यवस्था हीन सा बना कि व्यवस्था हीनों को खीच लाऊं। मैं निर्बनों के लिए निर्बन सा बना कि निर्बनों को खीच लाओं। मैं सब मनुष्यों के लिए सब कुछ बना हूँ। कि किसी ना किसी रीती से कई एक का उधार कराओं। और मैं सब कुछ सूसमाचार के लिए करता हूँ, जो औरों के साथ उसका भागी हो जाओ क्या तुम नहीं जानते कि दौड में तो दौडते सभी हैं, परन्तु इनाम एक ही ले जाता है तुम वैसे ही दौडों की जीतो, और हर एक पहलवान सब प्रकार का सयम करता है वे तो एक मुर्जाने वाले मुकुट को पाने के लिए ये सब करते हैं, परन्तु हम तो उस मुकुट के लिए करते हैं, जो मुर्जाने का नहीं इसलिए मैं तो इसी रिपी से तौडता हूँ, परन्तु पे ठिकाने नहीं मैं भी इसी रिती से मुक्पों से लड़ता हूँ, परन्तु उसकी नाई नहीं, जो हवा पीटता हुआ लगता हूँ, परन्तु मैं अपनी देह को मारता, कूठता और वश मिलाता, ऐसा ना हूँ, कि औरों को प्रचार करके, मैं आप ही किसी रिती से निकम्मा ठहरूँ अध्याय दस पीते थे, चोन के साथ साथ चलती थी, और वो चटान मसीही था, परन्तु परमेश्वर उन में के बहुत थेरों से प्रसन्न ना हुआ, इसलिए वे जंगल में ठेर हो गए ये बाते हमारे लिए दृष्टांत ठेरी, कि जैसे उन्होंने लालच किया, वैसे हम बुरी वस्तूओं का लालच ना करें, और ना तुम मूरत पूजने वाले बनों, जैसे कि उनमें से कितने बन गए थे, जैसा लिखा है कि लोग खाने पीने बैठे, और खेलने कूदने उठे, ना हम व्यभिचार करें, जैसा उनमें से कितनों ने किया, और एक दिन में तैईस हजार मर गए, ना हम प्रभू को परखें, जैसा उनमें से कितनों ने किया, और सापों के द्वारा नाश किये गए, ना तुम कुड़कुडाओ, जिस रीती से उनमें से कितने कुड कुड़ाए और नाश करने वाले के द्वारा नाश किये गए ये सब बातें जो उन पर पड़ी द्रिश्टांत की रीती पर थी और वे हमारी चेतावने के लिए जो जगत के अंतिम समय में रहते हैं लिखी गई है इसलिए जो समस्ता है कि मैं स्थिर हूँ वो चौकस रहे कही गिरना पड़े तुम किसी ऐसी परीक्षा में नहीं पड़े जो मनुष्य के सहने से पाहर है परमेश्वर सच्चा है वो तुम्हें सामर्ष से बाहर परीक्षा में न पड़ने देगा वरन परीक्षा के साथ निकास भी करेगा कि तुम सह सको इस कारण, हे मेरे प्यारों मूर्ती पूजा से बचे रहू, मैं बुद्ध हिमान जान कर तुम से कहता हूँ, जो मैं कहता हूँ, उसे तुम पर्खो, वो धन्यवात का कटोरा जिस पर हम धन्यवात करते हैं, क्या मसी के लोहू की सह भागिता नहीं, वो रोटी जिसे हम तोड होते हैं, क्या वो मसी की दे की सह भागिता नहीं, इसलिए, कि एक ही रोटी है, सो हम भी जो बहुत हैं, एक दे हैं, क्योंकि हम सब उसी एक रोटी में भागी होते हैं, जो शरीर के भाव से इसराइली हैं, उनको देखो, क्या बलिदानों के खाने वाले वेदी के सह भागी नहीं फिर मैं क्या कहता हूं क्या ये कि मूरत का बलिदान कुछ है या मूरत कुछ है नहीं वरन ये कि अन्य जाती जो बलिदान करते हैं वे परमेश्वर के लिए नहीं परन्तु दुष्टात्माओं के लिए बलिदान करते हैं मैं नहीं चाहता कि तुम दुष्टात्माओं के सहभागी हो, तुम प्रभु के कटोरे और दुष्टात्माओं के कटोरे दोनों मेसे नहीं पी सकते, तुम प्रभु की मेज और दुष्टात्माओं की मेज दोनों के साज ही नहीं हो सकते, क्या हम प्रभु को रिष्ट दिला क्या हम उससे शक्तिमान हैं। यदिया विश्वासियों में से कोई तुम्हें नेवता दे और तुम जाना चाहूं तो जो कुछ तुम्हारे सामने रखा जाए वही खाओ और विवेक के कारण कुछ ना पूछू। परंतु यदि कोई तुम से कहे ये तुम मूरत की बली की हुई वस्तु है तो उसी बताने वाले के कारण और विवेक के कारण ना खाण। मेरा मतलब तेरा विवेक नहीं परंतु उस दूसरे का भला मेरी स्वतंत्रता दूसरे के विचार से क्यों पर्खी जाए। यदि मैं धन्यवात करके साची होता हूं तो जिस पर मैं धन्यवात करता हूं उसके कारण मेरी बदनामी क्यों होती है। सो तुम चाहे खाओ, चाहे पीओ, चाहे जो कुछ करो, सब कुछ परमेश्वर की महिमा के लिए करो, तुम ना यहूदियों, ना युनानियों, और ना परमेश्वर की कलिसिया के लिए ठोकर के कारण बनो, जैसा मैं भी सब बातों में सब को प्रसंद रखता हूं और अपना नहीं परंतु बहुतों का लाब ढूंडता हूं कि वे उत्धार पाएं। अध्याए ग्यारा तुम मेरी सी चाल चलो जैसा मैं मसीह की सी चाल चलता हूं। हे भाईयों मैं तुम्हें सराहता हूं जिसा बातों में मुझे स्परन करते हूं। कि हर एक पुरुष का सिर मसी है और स्त्री का सिर पुरुष है और मसी का सिर परमेश्वर है। जो पुरुष सिर ढाके हुए प्रार्थना या भविश्य द्वानी करता है, वो अपने सिर का अपमान करता है। परंतु जो स्त्री उधाले सिर प्रार्थना या भविश्य द्वानी करती है, वो अपने सिर का अपमान करती है, क्योंकि वो मुंडी होने के बराबर है, यदि स्त्री ओढ़नी ना ओढ़े, तो बाल भी कटा ले? यदि स्त्री के लिए बाल कटाना या मुंडाना लच्चा की बात है, तो ओढ़नी ओढ़े, हाँ, पुरुष को अपना सिर ढाकना उचित नहीं, क्योंकि वो परमेश्वर का स्वरूप और महिमा है, परंतु स्त्री पुरुष की महिमा, क्योंकि पुरुष स्त्री से नहीं इसलिए स्वर्ग दूतों के कारण इस्त्री को उचित है, कि अधिकार अपने सिर पर रखे, तो भी प्रभु में ना तो इस्त्री बिना पुरुष और ना पुरुष बिना इस्त्री के है, क्योंकि जैसे इस्त्री पुरुष से है, वैसे ही पुरुष इस्त्री के द्वार परन्तु सब वस्तुएं परमेश्वर से हैं। तुम अपने आप ही विचार करो। क्या इस्त्री को उखाड़े सिर परमेश्वर से प्रार्थना करना सोहाता है। क्या स्वभावी कृती से भी तुम नहीं जानते। कि यदि पुरुष लंबे बाल रखे तो उसके लिए अप कि ना हमारी और ना परमेश्वर की कलीसियाओं की ऐसी रीती है। परन्तु या आग्या देते हुए मैं तुम्हें नहीं सराहता। इसलिए कि तुम्हारे इकठे होने से भलाई नहीं परन्तु हानी होती है। क्योंकि पहले तो मैं ये सुनता हूँ कि जग तुम कलीसिया मे इकठे होते हो तो तुम में फूठ होती है और मैं कुछ-कुछ प्रतीती भी करता हूँ क्योंकि विधर्म भी तुम में अवश्य होंगे इसलिए कि जो लोग तुम में खरे निकले हैं वे प्रकट हो जाए सो तुम जो एक जगा में इकठे होते हो तो ये प्रभु भोज़ खाने के लिए नहीं, क्योंकि खाने के समय एक दूसरे से पहले अपना भोज़ खा लेता है, सो कोई तो भूखा रहता है, और कोई मतवाला हो जाता है, क्या खाने पीने के लिए तुम्हारे घर नहीं, या परमेश्वर की कलिसिया को तुछ जानते ह और जिनके पास नहीं है उन्हें लच्जित करते हो मैं तुमसे क्या कहूं क्या इस बात में तुम्हारी प्रशंसा करूं मैं प्रशंसा नहीं करता क्योंकि ये बात मुझे प्रभु से पहुँची और मैंने तुम्हें भी पहुँचा दी क्योंकि प्रभु यिशु ने जिस रात वो पकड़वाया गया रोटी ली और धन्यवाद करके उसे तोड़ी और कहा ये मेरी देह है जो तुम्हारे लिए है मेरे स्मरन के लिए यही किया करो इसी रीती से उसने बियारी के पीछे कटोरा भी लिया और कहा ये कटोरा मेरे लो करन के लिए यही किया करो क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस कटोरे में से पीते हो तो प्रभु को जब तक वो ना आये प्रचार करते हो इसलिए जो कोई अनुचित रीती से प्रभु की रोटी खाए या उसके कटोरे में से पीए वो प्रभु की देह और लो में से खाए और इस कटोरे में से पिए क्योंकि जो खाते पीते समय प्रभू की देह को ना पहचाने वो इस खाने और पीने से अपने उपर दंड लाता है इसी कारण तुम में बहुत देरे निर्बल और रोगी है और बहुत से तो सो भी गए यदि हम अपने आपको चांचते तो दंड न पाते परन्तु प्रभू हमें दंड देकर हमारी तालना करता है इसलिए कि हम संसार के साथ दोशी न ठहरें इसलिए हे मेरे भाईयों जब तुम खाने के लिए इक अठे होते हो तो एक दूसरे के लिए ठहरा करो यदि कोई भूखा हो तो अपने घर में खा ले जिससे तुम्हारा इकठा होना दंड का कारण ना हो और शेश बातों को मैं आकर ठीक कर दूँगा अध्याए बारा हे भाईयों, मैं नहीं चाहता कि तुम आत्मिक वर्दानों के विशे में अग्यात रहो तुम जानते हो कि जब तुम अन्य जाती थे तो गूंगी मूरतों के पीछे जैसे चलाय जाते थे वैसे चलते थे इसलिए मैं तुम्हें चितौनी देता हूँ कि जो कोई परमेश्वर के आत्मा की अगुवाई से बोलता है वो नहीं कहता कि यिशू स्रापित है और ना कोई पवित्र आत्मा के बिना कह सकता है कि इशु प्रभू है वर्दान तो कई प्रकार के हैं परन्तु आत्मा एक ही है और सेवा भी कई प्रकार की है परन्तु प्रभू एक ही है और प्रभावशाली कारिक कई प्रकार के हैं परंतु परमेश्वर एक ही है, जो सब में हर प्रकार का प्रभाउत्पन करता है, किन्तु सब के लाब पहुचाने के लिए हर एक को आत्मा का प्रकाश दिया जाता है, क्योंकि एक को आत्मा के द्वारा बुद्धी की बाते दी जाती है और दूसरे को उसी आत्मा के अनुसार ग्यान की बाते हैं और किसी को उसी आत्मा से विश्वास और किसी को उसी एक आत्मा से चंगा करने का वर्दान दिया जाता है फिर किसी को सामर्थ के काम करने की शक्ती और किसी को भविश्य द्वानी की और किसी को आत्माओं की परक्त और किसी को अनेक प्रकार की भाशा और किसी को भाशाओं का अर्थ बताना परन्तु ये सब प्रभावशाली कार में वही एक आत्मा करवाता है और जिसे जो चाहता है वो बांट देता है क्योंकि जिस प्रकार देह तो एक है और उसके अंग बहुत से हैं और उस एक देह के सबंग बहुत होने पर भी सब मिलकर एक ही देह है उसी प्रकार मसीवी है क्योंकि हम सबने क्या यहूदी हो क्या यूनानी क्या दास क्या स्वतंत्र एक ही आत्मा के द्वारा एक देह होने के लिए बपतिसमा लिया और हम सब को एक ही आत्मा पिलाया गया इसलिए कि देह में एकियन नहीं परन्तु बहुत से हैं यदि पाउं कहे कि मैं हाथ नहीं इसलिए देह का नहीं तो क्या वो इस कारण देह का नहीं और यदि कान कहे कि मैं आँख नहीं इसलिए देह का नहीं तो क्या वो इस कारण देह का नहीं यदि सारी देह आँखी होती तो सुनना कहा होता, परन्तु सच्मुच परमेश्वर में अंगों को अपनी इच्छा के अनुसार एक एक करके देह में रखा है, यदि वे सब एक ही अंग होते, तो देह कहा होती, परन्तु अब अंग तो बहुत से हैं, परन्तु देह एक ही है, आँख हाच से नहीं कह सकती कि मुझे तेरा प्रयोजन नहीं, और ना सिर्फ पाउं से कह सकता है कि मुझे तुम्हारा प्रयोजन नहीं, परन्तु देह के वे अंग जो औरों से इंदिरबल देख पड़ते हैं, बहुत ही आविशक हैं और देह के जिनंगो को हम आदर के योक्य नहीं समझते हैं उन्हीं को हम अधिकादर देते हैं और हमारे शोभा ही अंग और भी बहुत शोभाय मान हो जाते हैं फिर भी हमारे शोभाय मान अंगों को इसका प्रियोजन में परन्तु परमेश्वर ने देह को ऐसा बना दिया है कि जिस अंग को घटी थी उसी को और भी बहुत आदर हो ताकि देह में पूठना पड़े, परंतु अंग एक दूसरे की बराबर चिंता करे। इसलिए यदि एक अंग दुख पाता है, तो सब अंग उसके साथ दुख पाते हैं। और यदि एक अंग की बढ़ाई होती है, तो उसके साथ सब अंग आनंद बनाते हैं। इसी प्रकार तुम सब मिलकर मसीह की देह हो और अलग-अलग उसके अंग हो। और परमेश्वर ने कली सिया में अलग-अलग व्यक्ति नियुक्त किये हैं। प्रथम प्रेरित, दूसरे भविश्य द्वक्ता, तीसरे शिक्षक, फिर सामर्त के काम करने वाले, फिर जंगा करने वाले, और उपकार करने वाले, और प्रधान और नाना प्रकार की भाशा बोले हैं। क्या सब प्रेरित हैं? क्या सब भविश्य द्वक्ता हैं? क्या सब कुई देशक हैं? क्या सब सामर्त के काम करने वाले हैं? क्या सब को चंगा करने का वर्धान मिला हैं? क्या सब नाना प्रकार की भाशा बोलते हैं? क्या सब अनुवात करते हैं? तुम बड़े से बड़े की धोन में रहो परन्त मैं तुम्हें और भी सब से उत्तम मार्ग बताता हूँ अध्याय तेरा यदि मैं मनुष्यों और स्वर्ग दूतों की बोलियां बोलू और प्रेम ना रखूँ तो मैं ठन ठनाता हुआ पीतल और जन जनाती हुई जांचू और यदि मैं भविश्य दुआनिक कर सकूँ और सब भेदों और सब प्रकार के ज्यान को समझू और मुझे यहां तक पूरा विश्वास हो कि मैं पहाडों को हटा दू परन्तु प्रेम ना रखूँ तो मैं कुछ भी नहीं और यदि मैं अपनी संपून संपत्ति कंगालों को खिला दू या अपनी देह जलाने के लिए देदू और प्रेम ना रखूँ तो मुझे कुछ भी लाब न प्रेम डहा नहीं करता प्रेम अपनी बढ़ाई नहीं करता और फूलता नहीं वो अनृती नहीं चलता वो अपनी भलाई नहीं चाहता छुझलाता नहीं बुरा नहीं मानता कुकर्म से आनंदित नहीं होता परंतु सत्य से आनंदित होता है वो सब बातें सह लेता है सब बा बातों में धीरच रखता है, प्रेम कभी टलता नहीं, भविश्य द्वानियां हों तो समाप्त हो जाएंगी, भाशाएं हों तो जाती रहेंगी, ग्यान हो तो मिट जाएगा, क्योंकि हमारा ग्यान अधूरा है, और हमारी भविश्य द्वानी अधूरी, परन्तु जब सर्व जब मैं बालक था, तो मैं बालकों की नाई बोलता था, बालकों कासा मन था, बालकों की सी समझ थी, परन्तु जब सियाना हो गया, तो बालकों की बाते छोडदी, अब हमें तरपण में धुंदला सा दिखाई देता है, परन्तो उस समय आमने सामने देखेंगे इस समय मेरा ग्यान अधूरा है परन्तो उस समय ऐसी पूरी रीती से पहिचानूंगा जैसा मैं पहिचाना गया हूँ परब, विश्वास, आशा, प्रेम ये तीनों स्थाई हैं पर इन में सबसे बड़ा प्रेम है अध्याय चोदे है प्रेम का अनुकरण करो और आत्मिक वरदानों की भी धुन में रहो विशेश करके ये कि भविश्य द्वानी करो क्योंकि जो अन्य भाशा में बातें करता है वो मनुश्यों से नहीं परन्तो परमेश्वर से बातें करता है इसलिए कि उसकी कोई नहीं समझता क्योंकि वो भेद की बातें आत्मा में होकर बोलता है परन्तो जो भविश्य द्वानी करता है वो मनुश्यों से उन्नती और उक्तेश और शान्ती की बातें कहता है जो अन्य भाशा में बातें करता है वो अपनी ही उन्नती करता है परन्तु जो भविश्य द्वानी करता है वो कलीसिया की उन्नती करता है मैं चाहता हूँ कि तुम सब अन्ने भाशाओं में बाते करो परन्तु अधिकतर ये चाहता हूँ कि भविश्य द्वानी करो क्योंकि यदि अन्याय भाशा बोलने वाला कलीसिया की उन्नती के लिए नुवात ना करें तो भविश्य द्वानी करने वाला उससे बढ़कर है इसलिए है भाईयों यदि मैं तुम्हारे पास आकर अन्यान्ने भाशा में बातें करूं और प्रकाश या ग्यान या भविश्य द्वानी या उब्देश की बातें तुमसे ना कहूं तो मुझसे तुम्हें क्या लाब होगा। इसी प्रकार यदि निर्जीव वस्तुएं भी जिनसे ध्वनी निकलती है। जैसे बासुरी या बीम यदि उनके स्वरों में भेदना हूँ तो जो फूंका या बजाया जाता है वो क्यों कर पहचाना जाएगा। और यदि तुरी का शब्द साफ ना हूँ तो कौन लड़ाई की लिए तैयारी करेगा। ऐसे ही तुम भी यदि जीव से साफ साफ बातें ना कहूँ तो जो कुछ कहा जाता है वो क्यों कर समझा जाएगा। तुम तो हवा से बातें करने वाले ठहरोगे। जगत में कितने ही प्रकार की भाशाएं क्यों ना हूँ। परंतों में से कोई भी बिना अर्थ की ना होगी। इसलिए यदि मैं किसी भाशा का अर्थ ना समझूं तो बोलने वाले की दृष्टी में परदेशी ठहरूंगा। और बोलने वाला मेरी दृष्टी में परदेशी ठहरेगा। इसलिए तुम भी जब आत्मिक वरदानों की धुन में हो तो ऐसा प्रयत्म करो कि तुम्हारे वरदानों की उन्नती से कली सिया की उन्नती हो। इस कारण जो अन्य भाशा बोले तो वो प्रार्थ ना करे कि उसका अनुवाद भी कर सके। इसलिए यदि मैं अन्य भाशा में प्रार्थ ना करूं तो मेरी आत्मा प्रार्थ ना करती है। नहीं तो यदि तु आत्मा ही से धन्यवाद करेगा तो प्र अक्यानी तेरे धन्यवाद पर आमीन क्यों कर कहेगा। इसलिए कि वो तो नहीं जानता कि तू क्या कहता है तू तो भली भाती से धन्यवाद करता है परंतु दूसरे की उन्नती नहीं होती मैं अपने परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ कि मैं तुम सबसे अधिक अन्यान्य भाशा में बोलता हूँ परंतु कलिसिया में अन्य भाशा में दस हजार बाते कहने से ये मुझे और भी अच्छा जान पड़ता है कि औरों के सिखाने के लिए बुध्धी से पाँची बाते कहूं हे भाईयों तुम समझ में बालक ना बनो बुराई में तो बालक रहो परंतु समझ में सियाने बनो व्यवस्था में लिखा है कि प्रभु कहता है मैं अन्य भाशा बोलने वाले के द्वारा और पराय मुख के द्वारा इन लोगों से बाते करूंगा तो भी वे मेरी ना सुने इसलिए अन्यान्य भाशाएं विश्वासियों के लिए नहीं परंतु अविश्वासियों के लिए चिन्न है और भविश्यत्वानी अविश्वासियों के लिए नहीं परंतु विश्वासियों के लिए चिन्न है सो यदि कलीसिया एक जगा इकठी हो और सब के सब अन्यान्य भाशा बोलें और अनपढ़े या अविश्वासी लोग भीतर आजाएं तो क्या वे तुम्हें पागल ना कहेंगे परंतु यदि सब भविश्य द्वानी करने लगें और कोई अविश्वासी या अनपढ़ा मनुष्य भीतर आजाए तो सब उसे दोशी ठहरा देंगे और परक लेंगे और उसके मन के भेद प्रकट हो जाएंगे और तब वो मूँ के बल गिरकर परमेश्वर को दन्लवत और मान लेगा कि सच मुच परमेश्वर तुम्हारे बीच में है इसलिए है भाईयो क्या करना चाहिए जब तुम इखटे होते हो तो हर एक के हिर्दय में भजन या उकदेश या अन्य भाषा या प्रकाश या अन्य भाषा का अर्थ बताना रहता है सब कुछ आत्मिक उन् करने हो तो दो दो या बहुत हो तो तीन तीन जन बारी बारी बोले और एक व्यक्ति अनुवात करें परन्तु यदि अनुवात करने वाला नहो तो अन्य भाषा बोलने वाला कलीसिया में शांत रहे और अपने मन से और परमेश्वर से बाते करें भविश्य दुखताओं मे से दो वातीन बोले और शेश लोग उनके वचन को पर्खें परंतु यदि दूसरे पर जो बैठा है कुछ इश्वरी अप्रकाश हो पहला चुप हो जाए क्योंकि तुम सब एक-एक करके भविश्य द्वानी कर सकते हो ताकि सब सीखें और सब शान्ती पाएं और भविश्य द्वक्तवाओं की आत्मा भविश्य द्वक्तवाओं के वश में है क्योंकि परमेश्वर गड़बड़ी का नहीं परंतु शान्ती का करता है जैसा पवित्र लोगों की सब कलीसियाओं में है क्योंकि उन्हें बाते करने की आग्या नहीं परंतु आधीन रहने की आग्या है जैसा विवस्था में लिखा भी है और यदि वे कुछ सीखना चाहें तो घर में अपने अपने पती से पूछें क्योंकि इस्त्री का कलीसिया में बाते करना लज्जा की बात है क्या परमेश्वर का वचन तुम में से निकला या केबल तुम ही तक पहुँचा है यदि कोई मनुष्य अपने आपको भविश्य द्वक्ता या आत्मिक जन समझे तो ये जान ले कि जो बाते मैं तुम्हें लिखता हूं वे प्रभु की आग्याएं हैं पर अन्तु यदि कोई ना जाने तो ना जाने सो हे भाईयों भविश्य द्वानी करने की धुन में रहो और अन्य भाशा बोलने से मना ना करो पर सारी बातें सभ्यता और क्रमानुसार की जाएं हे भाईयों मैं तुम्हें वही सू समाचार बताता हूं जो पहले सुना चुका हूं जिसे तुमने अंगिकार भी किया था और जिसमें तुम स्थिर्पी हो यदि उस्सू समाचार को जो मैंने तुम्हें सुनाया था स्मरण रखते हो, तो उसी के द्वारा तुम्हारा उत्थार होता है, नहीं तो तुम्हारा विश्वास करना व्यर्थ हुआ, इसी कारण मैंने सबसे पहले तुम्हें वही बात पहुचा दी, जो मुझे पहुची थ कि पवित्र शास्त्र के वचन के अनुसार, यश्यू मसी हमारे पापों के लिए मर गया और गाड़ा गया, और पवित्र शास्त्र के अनुसार तीसरे दिन जीभी उठा, और कैफा को तब बारहों को दिखाई दिया, फिर पांच सौ से अधिक भाईयों को एक साथ पर कितने सो गए, फिर याकूब को दिखाई दिया, तब सब प्रेरितों को दिखाई दिया, और सब के बाद मुझको भी दिखाई दिया, जो मानो अधूरे दिनों का जन्मा हूँ, क्योंकि मैं प्रेरितों में सबसे छोटा हूँ, वरन प्रेरित कहलाने के योग के भी नहीं क्योंकि मैंने परमेश्वर की कलीसिया को सताया था परंतु मैं जो कुछ भी हूँ परमेश्वर के अनुग्रह से हूँ और उसका अनुग्रह जो मुझ पर हुआ वो व्यर्थ नहीं हुआ परंतु मैंने उन सब से बढ़कर परिश्रम भी किया तो भी ये मेरी ओर से नहीं हुआ, परंतु परमेश्वर के अनुक्रह से, जो मुझ पर था, सो चाहे मैं हूँ, चाहे वो हूँ, हम यही प्रचार करते हैं, और इसी पर तुमने विश्वास भी किया। सो जबकि मसी का ये प्रचार किया जाता है, कि वो मरे हूँ में से जी उठा, तो तुम में से कितने क्यों कर कहते हैं, कि मरे हूँ का पुनुर्थान है ही नहीं, यदि मरे हूँ का पुनुर्थान ही नहीं, तो मसी भी नहीं जी उठा, और यदि मसी नहीं जी उठा, तो हमारा प्रचार करना भी व्यर्थ है और तुम्हारा विश्वास भी व्यर्थ है यदि परमेश्वर ने मसी को नहीं जिलाया और यदि मरे हुए नहीं जी उठते तो हम परमेश्वर के जूटे गवा ठेरे क्योंकि हमने परमेश्वर के विशे में ये गवा ही दी कि उसने मसी को जि यदि मुर्दे नहीं जी उठते, तो मसी भी नहीं जी उठा, और यदि मसी नहीं जी उठा, तो तुम्हारा विश्वास व्यर्थ है, और तुम अब तक अपने पापों में भसे हो, परन जो मसी में सो गए हैं, वे भी नाशुए, यदि हम केवल इसी जीवन में मसी से आशा उठा है, और जो सो गए हैं, उनमें पहला फल हुआ, क्योंकि जब मनुष्य के द्वारा अमृत्यों आई, तो मनुष्य ही के द्वारा मरे हूँं का पुनरुत्थान भी आया, और जैसे आदम में सब मरते हैं, वैसा ही मसी में सब चलाए जाएंगे, परन तु हर एक, अप वो सारी प्रधानता और सारा अधिकार और सामर्थ कांत करके राज्य को परमेश्वर पिता के हाथ में सौप देगा, क्योंकि जब तक कि वो अपने बैरियों को अपने पाउं तले ना ले आए, तब तक उसका राज्य करना अवश्य है, सबसे अंतिम बैरी जो नाश किया जाएगा, वो मृत्यू है, क्योंकि परमेश्वर ने सब कुछ उसके पाउं तले कर दिया है, परन्तु जब वो कहता है, कि सब कुछ उसके आधिन कर दिया गया है, तो प्रत्यक्ष है, कि जिसने सब कुछ उसके आधिन कर दिया, वो आप अलग रहा, और जब सब कुछ उस के आधीन कर दिया ताकि सब में परमेश्वर ही सब को छो नहीं तो जो लोग मरे हूँ के लिए बबतिस्मा लेते हैं वे क्या करेंगे यदि मुर्देजी उठते ही नहीं तो फिर क्यों उनके लिए बबतिस्मा लेते हैं और हम भी क्यों हर घड़ी जोखी में पड़े रहते हैं हे भाईयों मुझे उस खमंड की सहुझ जो हमारे मसी यिशू में से तुम्हारे विशे में करता हूँ कि मैं प्रति दिन मरता यदि मैं मनुष्य की रीती पर इफुसुस में वन पशुँँ से लड़ा तो मुझे क्या लाब हुआ यदि मुर्दे जिलाए नहीं जाएंगे तो आओ खाएं पिएं क्योंकि कल तो मरी जाएंगे थो खाना खाना बुरी संगती अच्छे चरित्र को बिगार देती है धर्म के लिए जाग उठो और पाप ना करो क्योंकि कितने ऐसे हैं जो परमिश्वर को नहीं जानते मैं तुम्हें लज्जित करने के लिए ये कहता हूँ अब कोई ये कहेगा कि मुर्दे किस रीती से जी उठते है और कैसी देह के साथ आते हैं फिर निर्बुद्धी जो कुछ तू बोता है जब तक वो ना मरे जिलाया नहीं जाता और जो तू बोता है वो ये देह नहीं जो उत्पन होने वाली है फरंतू निरादाना है चाहे गेहूं का चाहे किसी और अनाच का पर परमेश्वर अपनी इच्छा के अनुसा उसको देह देता है और हर एक बीच को उसकी विशेश देह सब शरीर एक सरीखे नहीं परंतू मनुश्यों का शरीर और है पश्यों का शरीर और है पक्षियों का शरीर और है मच्छियों का शरीर और है स्वर्गिये देह हैं और पार्थिव देह भी हैं परंतु स्वर्गिये देहूं का तेज और है और पार्थिव का और सूरे का तेज और है चांद का तेज और है और तारागणों का तेज और है क्योंकि एक तारे से दूसरे तारे के तेज में अंतर है मुर्दों का जी उठना भी ऐसा ही है शरीर नाश मान दशा में बोया जाता है, और अविनाशी रूप में ची उठता है, वो अनादर के साथ बोया जाता है, और तेज के साथ ची उठता है, निर्बलता के साथ बोया जाता है, और सामर्थ के साथ जी उठता है, स्वाभाविक देह बोई जाती है, और आत्मिक देह जी उठती है जबकि स्वाभाविक देहे है तो आत्मिक देहे भी है ऐसा ही लिखा भी है कि प्रथा मनुष्य अर्थात आदम जीवित प्राणी बना और अंतिम आदम जीवन दायक आत्मा बना परंतु पहले आत्मिक ना था पर स्वाभाविक था इसके बाद आत्मिक हुआ प्रथा मनुष्य धर्ती से अर्थात मिट्टी का था दूसरा मनुष्य स्वर्गिये है जैसे वो मिट्टी का था वैसे ही और मिट्टी के हैं जैसा वो स्वर्गिये है वैसे ही और भी स्वर्ग करेंगे हे भाईो मैं यह कहता हूं कि मांस और लोहू परमेश्वर के राज्य के अधिकारी नहीं हो सकते और ना विनाश अविनाशी का अधिकारी हो सकता है देखो मैं तुम से भेद की बात कहता हूं कि हम सब तो नहीं सोएंगे परंतु सब बदल जाएंगे और ये क्षण भर में पलक मारते ही पिछली तुरी फूंकते ही होगा क्योंकि तुरी फूंकी जाएगी और मुर्दे अविनाशी दशा में उठाए जाएंगे और हम बदल जाएंगे क्योंकि अवश्य है कि ये नाशमान दे है अविनाश को पहन ले और ये मरनहार दे अमर्ता को पहन ले और जब ये नाशमान अविनाश को पहन लेगा और ये मरनहार अमर्ता को पहन लेगा तब वो वचन जो लिखा है पूरा हो जाएगा कि जये ने मृत्यू को निकल लिया हे मृत्यू, तेरी जय कहा रही, हे मृत्यू, तेरा डंक कहा रहा ब्रत्यू का डंक पाप है और पाप का बल व्यवस्था है, परन्तु परमेश्वर्त धन्यवाद हो जो हमारे प्रभू यिशू मसी के द्वारा हमें जयवंत करता है सोहे मेरे प्रिये भाईउं, द्रेट और अटल रहो, और प्रभू के काम में सरवदा बढ़ते जाओ, क्योंकि ये जानते हो, कि तुम्हारा परिश्रम प्रभू में व्यर्थ नहीं है अध्याए सोला अब उस चंदे के विशे में जो पवित्र लोगों के लिए किया जाता है, जैसी आग्या मैंने गल्तिया की कलिसियाओं को दी, वैसा ही तुम भी करो सब्ता के पहले दिन, तुम में से हर एक अपनी आमदनी के अनुसार कुछ अपने पास रख छोड़ा करे, कि मेरे आने पर चंदा ना करना पड़े और जब मैं आऊंगा, तो जने तुम चाहोगे, उन्हें मैं चिठियां दे कर भेज दूँगा, कि तुम्हारा दान यरुशलेम पहुचा दे, और यदि मेरा भी जाना उचित हुआ, तो वे मेरे साथ जाएंगे मैं मकी दुनिया होकर तुम्हारे पास आऊंगा, क्योंकि मुझे मकी दुनिया होकर तो जाना ही है, परन्तु संभव है, कि तुम्हारे यहां ही ठहर जाओं, और शरद रितू तुम्हारे यहां काटूं, तब चे सोर मेरा जाना हो, उसोर तुम मुझे पहुचा दो, क्यों परन्तु मैं पेंतिकुस तक इफुसुस में रहूंगा, क्योंकि मेरे लिए एक बड़ा और उपयोगी द्वार खुला है, और विरोधी बहुत से हैं, यदि तीमूत ही उस आ जाएं, तो देखना कि वो तुम्हारे यहां निडर रहें, क्योंकि वो मेरी नाई प्रभु का का करता है, इसलिए कोई उसे तुछ न जाने, परन्तु उसे कुशल से इस ओर पहुचा देना, कि मेरे पास आ जाएं, क्योंकि मैं उसकी बाट जो रहा हूं, कि वो भाईयों के साथ आए, और भाई अपुलोस से मैंने बहुत विनिति की, कि तुम्हारे पास भाईयों के साथ जाए, परन्तु उसने इस समय जाने की कुछ भी छना की, पर जब अवसर पाएगा, तब आ जाएगा, चाकते रहो, विश्वास में स्थिर रहो, पुरुशार्थ करो, बलवन्त हो, जो कुछ करते हो, प्रेम से करो, हे भाईयों, तुम इस्थिफ नास के घराने को जानते हूं, कि वे अखिया के पहले फल हैं, और पवित्र लोगों की सेवा के लिए तयार रहते हैं, समय तुमसे विनिति करता हूं, कि ऐसों के आधीन रहो, वरन हर एक के, जो इस कान में परिश्रमी और सह कर्मी हैं, और मै इस्थिफ नास और फर्तुनातुस और अखई कुस के आने से आनन्दित हूं, क्योंकि उन्होंने तुम्हारी घटी पूरी की हैं, और उन्होंने मेरी और तुम्हारी आत्मा को चैन दिया हैं, इसलिए ऐसों को मानो, आसिया की कलीसियाओं की ओर से तुमको नमस्का, के घर की कलीसियों का भी तुमको प्रभू में बहुत बहुत नमस्का, सब भाईयों का तुमको नमस्का, पवित्र चुम्बन से आपस में नमस्का कर, मुझ पॉलुस का अपने हाथ का लिखा हुआ नमस्का, यदि कोई प्रभू से प्रेम ना रखे, तो वो स्रापित हो, ह आसी ही इशू में तुम सबसे रहे आमीन इशू में तुम सबसे रहे आमीन आसी ही इशू में उन्हाओ। झाल झाल